होती है अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं यहां मैंने 250 ग्राम के करीब ब्रोकली लिया है मैंने इसे अच्छे से वाश कर लिया था फिर इसे कट कर लिया है और यहां मेरे पास 200 ग्राम पनीर है तो हमें इसे शेलो फ्राइब करना है सबसे पहले हम पनीर को शेलो फ्राइब कर लेंगे इसके लिए मैंने यहां पैन में दो से तीन टेबल स्पून ओयल डाला है ओयल बिलकुर गरम है तो हम इसमें बहुत ही केरफूली एके करके पनीर इसमें डाल देंगे हमें इसे चारों तरप से लाइट ब्राउन होने तक फ्राइ करना है ज्यादा डार्ट नहीं करना है हमें यह देखिए पनीर का कलर लाइट ब्राउन हो चुका है तो अब हम इसे अराम से टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे अब सेम पैन में मैं यहाँ पे ब्रोकली फ्राइ करने वाली हूँ तो यह ब्रोकली हम इसमें डाल देते हैं और इसे फ्राइ होने में कम से कम साथ से आट मिनट का टाइम लगेगा हमें इसे ज्यादा कुक नहीं करना है बस इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए साथ से आट मिनट हो चुके हैं मुझे इसे फ्राइ करते हुए और इसका कलर भी चेंज हो गया है तो अब मैं इसे टीशू पेपर पे निकाल लूँगी अगर आप चाहिए तो इसे और ज़्यादा कूप कर सकते हैं बड़ मुझे यह ऐसी ही पसंद है अब सेम पैन में मैंने यहां एक टेबल स्पून ओल लिया है अब हमें इन सभी को यहां फ्राइ करना है तो यहां मेरे पास एक टमाटर है मैंने इसे रफली चॉप कर लिया था दो हरी मिच एक बड़ा प्याज एक इंच अदरग का टुकड़ा कुछ लैसुन की कलिया एक तेजपता और दो दालचीनी का टुकड़ा अब हम इन सभी को इस पैन में डाल देंगे और हमें इसे धीमी आज पे तीन से चाल मिनट के लिए फ्राइ कर लेना है तीन से चाल मिनट हो चुके हैं और अब ये मिक्चर बिल्कुल रेडी है तो मैं इसे मिक्सी के जार में डाल रही हूँ और ध्यान रखे हमें इसे अभी बिल्कुल नहीं पीसना है जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा तभी हम इसे पीसेंगे अब हमें ग्रेवी की तैयारी करनी है तो इसके लिए मैंने पैन में एक टेबल स्पून ओल डाला है ओल बिल्कुल गरम हो चुका है तो सबसे पहले मैं इसमें एक टेबल स्पून जीरा डाल रही हूँ जीरा को हम अच्छे से क्राकल होने देंगे और अब मैंने जो पेश्ट बनाया था टमाटर लहसुन प्याज अद्रक का वो हम इसमें डाल देंगे इस पेश्ट को पीछने टाइम मैंने लगबग एक स्पून पानी एड़ किया था क्योंकि मुझे बिल्कुल स्मूथ पेश्ट चाहिए था इसे हलका से हम चला लेते है साथी साथ अब मैं सूखे मसाले डालूंगी इसमें सबसे पहले हल्दी पौर्डर एक स्पून पश्मीरी रेड चिली पौर्डर एक टेबल स्पून धनिया पौर्डर एक टेबल स्पून और नमक एक स्पून नमक की कौंटिटी आप अपने हिसाब से कम जाधा कर सकते हैं साथी साथ मैं यहां एक स्पून शुगर यानि की चीनी भी एड़ कर रही हूं आप चाहिए तो इसे डाल सकते हैं अदरवाई इसे स्किप भी कर सकते हैं अब इन सारे मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मसाले अच्छी तरह से बिंचुके हैं अब यहां मैं दो टेबल स्पून फेटी हुई दही एड़ कर रही हूं दही बिलकुल फ्रेश होना चाहिए ज्यादा खटा नहीं होना चाहिए इसकी जगा पर घर की मलाई या फिर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं अब हम इसे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंग एक से दो मिनट हो चुके मुझे से चलाते हुए अब मैं यहां पानी डाल रही हूं पानी की कॉंटिटी आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं बस अब मैं इसमें ज्यादा पानी नहीं डालूंगी और अब मैं यहां पे एक स्पून गरम मसाला डाल रही हूं थोड इसमें डाल देंगे और ध्यान रखे फ्लेम को हमें लोज से मीडियम के बीच में ही रखना है और अब हम ब्रोकली और पनीर को ग्रेवी के साथ मिक्स करते हुए चला लेंगे अगर आपको लगे कि इसमें पानी थोड़ा कम है तो आप अपने हिसाब से पानी एक्ष्ट्रा एड़ कर सकते हैं बस अब हम इसे 5-6 मिनट के लिए ढखके पकाएंगे पान से 6 मिनट हो चुके हैं मुझे इसे पकाते हुए बीच में मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ किया था और आप देख सकते हैं ग्रेवी से ओल बिलकुल अलग होने लगा है यानि कि हमारी सबजी बिलकुल रेडी है तो सबसे पहले हम गैस को बंद करेंगे और इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे आप इसे पूरी चपाती नान या फिर प्लेन राइस के साथ भी सर्फ कर सकते हैं इस रेसिपी को अपने घर पे जरूर बनाएए और अपने कमेंट मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए जल्दी मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई